तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग हेगल के बारे में पढ़ेंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण थिंकर होने वाला है और ये बेसिकली रसिया का निवासी था, रसिया का निवासी था। इसका टाइम पीरियड 1770 से 1831 के बीच में रहा है। और हीगल कहता है कि मैंने जो कुछ भी लिखा है केवल मेरे ही समझ में आता है। तो हीगल को समझना थोड़ा सा टेढ़ी खीर तो है ही। फिर इसके जो पिता थे वो चाहते थे कि इनका बेटा थियोलॉजी यानी धर्मशास्त्र का ज्ञान प्राप्त करे और एक अच्छा पादरी बने। इसने अपनी जो शुरुआती शिक्षा थी वहाँ पर थियोलॉजी की शिक्षा ग्रहण की, लेकिन बाद में जो इसकी रुचि है ये ग्रीक जो विचारधारा थी या ग्रीक थिंकर थे, ग्रीक जो अध्ययन पद्धति थी उस पर इसका झुकाव हुआ और उसने धर्मशास्त्र की जो पढ़ाई थी उसको छोड़ दिया। और आगे चल के हम देखेंगे कि जर्मनी में एक ऐसा टाइम भी आ गया था कि अगर हेगल को पढ़ना इतना महत्वपूर्ण हो गया था कि अगर कोई मतलब अगर चर्चा होती थी तो लोग वही लोग श्रेष्ठ माने जाते थे जो हेगल को पढ़े रहते थे। तो ऐसा कहा जाता है कि जिसने हेगल को नहीं पढ़ा उसने कुछ नहीं पढ़ा। इवन जो मार्क्स था वो भी एक यंग हेगेलियन करके एक क्लब था, उसका मेंबर था। हेगल ने रूढ़िवादिता को रूढ़िवादिता को और उदार उदारवाद को दोनों को नकार दिया था। रूढ़िवादिता तो हेगल बेसिकली रूढ़िवाद और उदारवाद को दोनों को नकार देता है। रूढ़िवाद को तो इसलिए नकार देता है क्योंकि ये ऑर्थोडॉक्स पर आधारित होता है। यहाँ पर जो विचार होते हैं पुराने विचार होते हैं, नए विचारों का यहाँ पर आगमन नहीं होता है, ये कंजर्वेटिव होते हैं इसलिए। उदारवाद को भी ये नकारता है, उदारवाद के भाई ये खंडन करता है। क्यों? क्योंकि उदारवाद में स्वस्वार्थ की जो प्रेरणा दी जाती है उसको ये उसकी ये आलोचना करता है। उसका मानना था कि बेसिकली वो जर्मनी को जर्मनी को वो एक राष्ट्र राज्य के रूप में देखना चाहता था, क्योंकि जर्मनी भी उस समय विखंडित था और ये रशिया का निवासी था जो कि जर्मनी का ही एक हिस्सा हुआ करता था। तो ये जर्मनी को एक राष्ट्र राज्य के रूप में देखना चाहता था। तो अगर जर्मनी को राष्ट्र राज्य बनाना है तो हमें एक कॉमन आइडिया पर काम करना पड़ेगा, जहां हमें स्वस्वार्थ को छोड़ना पड़ेगा और हमें एक बड़े विजन की ओर देखना पड़ेगा। जैसे कहा जाता है जो आरएसएस का हिंदू हिंदू राष्ट्र का जो विचार है, हिंदू राष्ट्र का विचार है, तो वहाँ पर सारी जो जब हम लोग हिंदू राष्ट्र के बारे में सोचते हैं तो हमारी जो जातिगत जो हम हमारी जो जातिगत व्यवस्थाएं हैं, जो हमारी जातिगत एलिजियंस है जो हम दिखाते हैं, वो खत्म हो जाती है। हम जाति से ऊपर उठ के हम अपने धर्म के बारे में सोचने लगते हैं, हम अपने देश के बारे में सोचने लगते हैं। तो इसीलिए जो हेगल था वो भी चाहता था कि जो लोग हैं अपने स्वस्वार्थ से ऊपर उठें और एक राष्ट्र के बारे में सोचें, एक राष्ट्र के बारे में सोचें। और अगर व्यक्तिवाद रहेगा, इंडिविजुअलिज्म रहेगा, लोग केवल अपने बारे में सोचेंगे, अणुवादी रहेंगे, तब तो जर्मनी नेशन स्टेट बनने से रहा। इसलिए वो एक आदर्श राज्य की या वो आदर्श राज्य की स्थापना जिसे वो राष्ट्र राज्य कहता है के लिए आदर्शवाद को आदर्शवाद को वो महत्वपूर्ण मानता है। तो ये भी एक आइडियलिस्ट थिंकर है, आइडियलिस्ट आइडियलिस्ट थिंकर है।
मैकियावेली ने इसे man of man of genius कहा है, मैन ऑफ जीनियस कहा है और इसने रूढ़िवादी और उदारवादिता का विरोध किया है। आदरवाद आदर्शवाद जो कॉन्सेप्ट था जो हीगल ने दिया था, ये बेसिकली कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं था। प्लेटो प्लेटो में हमने देखा था कि आदर्शवाद पाया जाता है। तो बेसिकली जो प्लेटो था उसमें हम नैतिक आदर्शवाद यानी इथिकल आइडियलिज्म की बात करते हैं, लेकिन जब हम जो आधुनिक आइडियलिज्म है उसके प्रणेता तो कांत हैं, लेकिन जो हीगल है वो एब्सोल्यूट आइडियलिज्म की बात करता है, एब्सोल्यूट आदर्शवाद की बात करता है, यानी कि इसमें कोई कमी नहीं होनी चाहिए, ये निरपेक्ष आदर्शवाद है, ये सार्वभौमिक आदर्शवाद है आदर्शवाद। और इसलिए इसलिए जो हीगल है उसे आदर्शवाद का पोप कहा जाता है, आदर्शवाद का पोप कहा जाता है। तो ये चलिए इसमें देखते हैं, इसका जीवन परिचय थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि हीगल ये एक महान द्वंद्ववादी यानी डायलेक्टिकल थिंकर था, डायलेक्टिकल थिंकर था। आगे चल के हम देखेंगे कि ये डायलेक्टिकल आइडियलिज्म का कॉन्सेप्ट देता है, तो इसको आगे चल के पढ़ेंगे। लेकिन ये द्वंद्ववादी थिंकर है, बेसिकली ये प्लेटो की जो द्वंद्वात्मक पद्धति थी, है ना, डायलेक्ट, उससे प्रभावित था, जिसकी सृजनात्मक उपलब्धियां दार्शनिक व राजनीतिक चिंतन के समूचे इतिहास में एक मील का पत्थर है। उसका नाम जर्मन आदर्शवादी परंपरा के मूल प्रवर्तकों में कांट के पश्चात लिया जाता है। तो कांट कांट भी आधुनिक कांट आधुनिक जो आदर्शवाद है उसके प्रणेता कहे जाते हैं, लेकिन जो एब्सोल्यूट आदर्शवाद है हेगल उसका प्रणेता था और इस कारण इसे आदर्शवाद का पोप भी कहा जाता है। उसके ग्रंथों में राजनीतिक आदर्शवाद अपनी चरम सीमा तक पहुंच गया था। हीगल का जन्म जर्मनी के एक नगर स्टुटगार्ट स्टुटगार्ट में सन सत्रह सौ सन सत्रह सौ सत्तर में हुआ था। उसके पिता एक सरकारी पदाधिकारी थे। वे हीगल को धर्मशास्त्र का विद्वान बनाना चाहते थे और इसी उद्देश्य की पूर्ति हेतु ट्यूबिंगन के धार्मिक विद्यालय में उसे भर्ती करवाया गया। हेगल स्कूल में पढ़ाई के दौरान ही प्राचीन यूनानी, रोमन इतिहास व साहित्य में रुचि लेने लगा था। इस काल में उसके विचारों में प्राचीन यूनान का एक आदर्शीकृत बिंब और लोगों के वास्तविक नैतिक संगठन के नाते राज्य के बारे में प्लेटो व अरस्तु के विचारों प्रति रुझान देखा जा सकता है। सन अठारह सौ सन सत्रह सौ अठासी से सत्रह सौ तिरानवे तक हेगल ने ट्यूबिंगन विश्वविद्यालय में धर्मशास्त्र की शिक्षा ली। विश्वविद्यालय की शिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने धर्माचार्य का पेशा अस्वीकार कर दिया और विश्वविद्यालय में प्राध्यापक पद पाने की आशा में कुछ साल बर्न और फ्रैंकफर्ट में प्राइवेट शिक्षक का काम किया। इन वर्षों में हेगल के राजनीतिक विचार सामंतवाद विरोधी हो गए थे। वे पुरातन कालातीत व्यवस्था की रूढ़ियों और बुर्जुआ उदारवादी दृष्टिकोणों पर खुला कटाक्ष करते थे।
1801 में हेगल ने अपने शोध प्रबंधन नक्षत्रों की कक्षाओं का मंडन किया और एना विश्वविद्यालय में प्राध्यापक बन गए। 1806 तक वे वहाँ रहे और दर्शन के साथ साथ प्राकृतिक विधि पर भी व्याख्यान देते रहे। अठारह सौ सत्रह सौ अंठानवे से 1802 में उन्होंने अपनी अपना काफ़ी समय राजनीति तथा विधि से संबंधित एक विशद ग्रंथ जर्मनी का संविधान की रचना को समर्पित किया। वो अधूरा रह गया और उसके जीवन काल में प्रकाशित नहीं हो सका। हेगल ने 1805 से 1806 के व्याख्यानों का संग्रह एना का यथार्थ दर्शन उनकी दर्शन प्रसिद्धि दर्शन पद्धति का प्रथम आभास देता है। 1807 में उनकी फिनोमेनोलॉजी ऑफ स्पिरिट नामक रचना प्रकाशित हुई, जिसमें उन्होंने विकासशील चेतन के विभिन्न चरणों पर प्रकाश डालते हुए द्वंद्वात्मक विश्लेषण के एक विशिष्ट उपकरण के नाते चेतना का दार्शनिक महत्व प्रतिपादित किया। मार्च 1807 में हेगल बम्बार्ग आए और वहाँ दैनिक बम्बार्ग समाचार का संपादन करने लगे, किंतु इस काम की कठिनाइयों, विशेषतः सेंसर के साथ आए दिन के झगड़ों को वह अधिक समय तक झेल न सका और अक्टूबर 1808 में बम्बार्ग छोड़कर न्यूरेमबर्ग आ गए, जहाँ 1816 तक एक विद्यालय में रेक्टर व प्रोफेसर के पद पर कार्य किया। एना के दिनों के अंत में ही हेगल नेपोलियन के व्यक्तित्व व उसके ऐतिहासिक प्रगतिशील कार्यों के प्रशंसक बन गए थे। नेपोलियन को उन्होंने महान नायक, विश्वात्मा आदि संज्ञाएँ दी। तो बेसिकली जो हेगल था ये फ्रांसीसी क्रांति का समर्थक था, फ्रांसीसी क्रांति का समर्थक था। फ्रांसीसी क्रांति हुई कब थी? ये हुई थी सत्रह सौ नवासी में। तो ये फ्रांसीसी क्रांति का समर्थक था। ये इसे एक ग्लोरियस ग्लोरियस रिवोल्यूशन कहता है और कहता है कि ये एक शानदार सुबह थी, शानदार शानदार सुबह थी। और नेपोलियन को ये महान शासक, नेपोलियन को ये महान शासक बताता है, जबकि नेपोलियन ने प्रशिया पर भी आक्रमण किया था और उसे हरा दिया था। तो इस हिसाब से तो जो हेगल है उसे नेपोलियन का विरोध करना चाहिए था, लेकिन वो नेपोलियन को एक महान शासक बताता है। क्यों? क्योंकि जो फ्रांस जो फ्रांस की क्रांति हुई थी, फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, ये तर्क पर आधारित थी और जो हेगल है ये तर्क को बहुत ही महत्वपूर्ण मानता है। तो हेगल का मानना था कि ये जो फ्रांसीसी क्रांति है ये तर्क पर आधारित है। क्यों? क्योंकि लोगों को ये लगा कि जो सामंत हैं और पोप हैं ये हमारा शोषण कर रहे हैं। तो लोगों को लगा और लोगों ने तर्क किया कि जो सामंत हैं और पोप हैं हमारा शोषण कर रहे हैं, इसलिए हमें क्रांति करनी चाहिए। तो हेगल का मानना था कि जो चीज़ें तर्क पर आधारित होती हैं वो ज़्यादा स्थायी होती हैं। तो हेगल ने फ्रांसीसी क्रांति का समर्थन किया है। क्यों? क्योंकि यह तर्क पर आधारित थी। फ्रांसीसी क्रांति को एक ग्लोरियस रिवोल्यूशन कहा है, शानदार सुबह कहा है और नेपोलियन को एक महान शासक बताया।
और उसका कहना था कि जो जर्मनी के लोग हैं वो केवल अपने बारे में सोचते हैं, इसलिए जो प्रशिया है वो हार गया। उसका मानना था कि नेपोलियन और उसके सुधारात्मक जो कार्य हैं अर्ध सामंती जर्मनी में भी परिवर्तन लाने और बुर्जुआ अधिकारों और स्वतंत्रताओं एवं संवैधानिक प्रतिनिधिक संस्थाओं की स्थापना में सहायक होंगे। नेपोलियन का पतन हेगल के लिए विश्व इतिहास के स्तर की एक ट्रेजेडी थी। अक्टूबर 1818 से 14 नवंबर 1831 तक लगभग मृत्यु पर्यंत हेगल बर्लिन विश्वविद्यालय में प्रोफेसर रहा। बर्लिन विश्वविद्यालय में इस काल में उन्होंने राजनीतिक विचारधारा में अनुदारवाद का समर्थन किया। इकसठ वर्ष की आयु में 14 नवंबर 1831 को हैजे की बीमारी से उनका देहांत हो गया। बर्लिन विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के रूप में हेगल को अपूर्व ख्याति मिली। उन्हें जर्मनी का राष्ट्रीय दार्शनिक कहा जाता है। राष्ट्रीय दार्शनिक, हमने कहा था ना कि जो मतलब एक समय तो ऐसा हो गया कि लोग, है ना, मतलब कहते थे कि अगर आपने हेगल को नहीं पढ़ा तो कुछ नहीं पढ़ा। उनके भाषणों को सुनने के लिए विद्यार्थियों और विद्वानों की भीड़ लगी रहती थी। उनके निधन के बाद हेगल को पढ़ना, उनके दर्शन पर चर्चा करना एक फैशन सा हो गया। कोई भी दार्शनिक या विचारक अपनी विद्वता अपनी विद्वता की छाप तब तक नहीं छोड़ सकता था जब तक वह यह सिद्ध न कर दे कि उसने हीगल के ग्रंथों को पढ़ा है। मार्क्स तक को हीगल मार्क्स तक को हीगल को पढ़ना पड़ा था। फिर उन्नीसवीं शताब्दी में उन्हें प्लेटो और अरस्तु की कोटि का विश्व स्तर का दार्शनिक माना जाने लगा था। यह आश्चर्य की बात है कि जिस व्यक्ति को आगे एक प्रसिद्ध दार्शनिक व विश्वविद्यालय में दर्शन का प्रोफेसर बनना था, उसके हेगल के स्नातक परीक्षा के प्रमाण पत्र पर यह लिखा था कि अर्थशास्त्र और भाषा शास्त्र में प्रवीण है, चरित्रवान है, किंतु दर्शन शास्त्र में उसकी कोई योग्यता नहीं है। उसके स्नातक परीक्षा थी, उसके प्रमाण पत्र पर क्या लिखा था कि अर्थशास्त्र और भाषा शास्त्र में तो ये प्रवीण है और चरित्रवान है, किंतु दर्शन शास्त्र में इसकी कोई योग्यता नहीं। और देखिए आगे चल के ये जर्मनी का दार्शनिक पिता बन जाता है। तो एक व्यक्ति क्या कर सकता है, इसकी कोई सीमा ही नहीं है। तो नर हो न निराश करो मन को। हेगल जर्मनी का प्रसिद्ध आदर्शवादी दार्शनिक था। इसे आदर्शवाद का पोप यानी पोप ऑफ आइडियलिज्म भी कहा जाता है। हेगल के समय जर्मनी का एक राष्ट्र राज्य नेशन स्टेट के रूप में उदय नहीं हुआ था, बल्कि प्रशिया जर्मनी का प्रतिनिधित्व किया करता था। तो जिस प्रकार मैकियावेली विखंडित इटली के एकीकरण व राष्ट्र राज्य के रूप में उसके उदय का स्वप्न देख रहा था, वही स्वप्न जर्मनी के बारे में हेगल का था, जिसे बाद में बिस्मार्क ने पूरा किया था। हेगल फ्रांसीसी क्रांति जो कि सत्रह सौ नवासी में हुई थी का प्रशंसक था, क्योंकि उसकी नज़र में यह क्रांति विवेक व मानव अधिकारों पर आधारित थी। 1806 में जब नेपोलियन ने प्रशिया को हराया तो प्रशिया वासी हेगल ने उल्टे नेपोलियन की प्रशंसा की, क्योंकि नेपोलियन फ्रांसीसी क्रांति की प्रगतिशील धारा को आगे बढ़ा रहा था। हेगल ने फ्रांसीसी क्रांति को शानदार सुबह, शानदार मानसिक सुबह, ग्लोरियस मेंटल डॉन कहा था। हेगल हाइडेलबर्ग विश्वविद्यालय और बर्लिन विश्वविद्यालय में दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर रहा। इसी दौरान उन्होंने आधुनिक आदर्शवाद, मॉडर्न मॉडर्न आइडियलिज्म की स्थापना की, आधुनिक आदर्शवाद की स्थापना की। हेगल के आधा, हेगल का जो आदर्शवाद था उसके दो प्रमुख सिद्धांत हैं। पहला तो है डायलेक्टिक्स। डायलेक्टिक्स ये किससे प्रभावित है? ये प्लेटो और सुकरात, है ना, सुकरात और प्लेटो से प्रभावित है। ये प्लेटो और सुकरात से प्रभावित है। डायलेक्टिकल, डायलेक्टिक्स में बेसिकली क्या होता है, इसमें विचारों का आदान प्रदान होता है और हम लोग आपस में तर्क करते हुए एक अंतिम सत्य की ओर बढ़ते हैं। तो यही है द्वंद्वात्मक पद्धति। तो इसको जो कहते उठा लिया था किसने? हेगल ने प्लेटो से। विचारों या चेतन कॉन्शियसनेस के आपसी अंतर्विरोध द्वारा इतिहास आगे बढ़ता है। तो विचारों के विचारों के अंतर्विरोध, विचारों के अंतर्विरोध द्वारा इतिहास आगे बढ़ता है। चेतना आइडिया ही इतिहास का वास्तविक प्रेरक तत्व है। विवेक में, विश्व में विवेक का विकास, march of reason in the world. विश्व में जो भी गति, विकास या प्रगति हुई है उसका कारण क्या है? मानवीय विवेक या तर्क। तो विश्व में जो भी विकास हुआ है, विश्व में जो भी विकास हुआ है या प्रगति हुई है उसका कारण क्या है? मानवीय विवेक व तर्क। मानव में अगर विवेक ना होता, तर्क ना होता, तो हम लोग हम लोग आदि मानव से आदि मानव से आज जो हम लोग ये आधुनिक मानव बन चुके हैं उसका सफ़र हम लोग तय ना कर पाते। तो मानव के अंदर विवेक था, इसलिए वो आज मानव से, आदि मानव ने फिर आग जलाना सीखी। आग जलाने से फिर हमने कहा कि अब हमें स्थानांतरित जो हम मतलब कंद मूल या कि वैसी चीज़ें खाया करते थे, जहाँ मिल गया जो मिल गया खाया करते थे, तो हमें लगा कि हमें व्यवस्थित खेती करनी चाहिए। खेती करने से विचार आया कि अब हमें एक साम्राज्य की स्थापना, तो फिर एक साम्राज्य बना और आगे चल के हम लोग यहाँ तक पहुँच गए। क्यों? क्योंकि मनुष्य के अंदर तर्क होता है और तर्क करते करते वो चीज़ों को आगे बढ़ा देता है। फिर आत्मपूर्णता का सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ सेल्फ रियलाइजेशन, प्रत्येक विचार गति करता हुआ अपनी पूर्णता या सर्वोच्चता तक पहुंचना चाहता है। हेगल के अनुसार कला, धर्म, दर्शन केवल रूप में भिन्न है, इनका ध्येय समान है। तो प्रत्येक, जैसे अरिस्टोटल भी क्या कहता है कि हर व्यक्ति या वस्तु का एक टिलोज होता है और हर व्यक्ति या हर वस्तु गति करती है और यह गति कब तक करती है? जब तक कि अंतिम फाइनल टिलोज कोई व्यक्ति या वस्तु अचीव नहीं कर लेती है। जब कोई व्यक्ति या वस्तु फाइनल टिलोज अचीव कर लेती है तो गति वहां से समाप्त हो जाती है। ऐसा हीगल भी बोलता है। हीगल क्या बोलता था कि अभी हम राष्ट्र राज्य की तरफ जब बढ़ जाएंगे, यानी जब जर्मनी का जर्मनी जब राष्ट्र राज्य बन जाएगा तब जो गति है ये रुक जाएगी, क्योंकि क्योंकि ये सार्वभौमिक आइडिया होगा, ये निरपेक्ष आइडिया होगा। हेगल के आदर्शवाद को प्रायः निरपेक्ष आदर्शवाद निरपेक्ष आदर्शवाद यानी एब्सोल्यूट आइडियलिज्म कहा जाता है। प्लेटो के आदर्शवाद को नैतिक मोरलिस्टिक आइडियलिज्म कहा जाता है और कांत के आदर्शवाद का बुद्धिवादी इंटेलेक्चुअल आदर्शवाद कहा जाता है। तो कांत के आदर्शवाद को बुद्धिवादी इंटेलेक्चुअल आदर्शवाद कहा जाता है। हेगल के आदर्शवाद को निरपेक्ष या एब्सोल्यूट आइडियलिज्म कहा जाता है और प्लेटो के आदर्शवाद को मोरल या इथिकल आइडियलिज्म कहा जाता है। हेगल पर सुकरात के द्वंद्ववाद, अरस्तु की सौ उद्देश्य सौ उद्देशात्मक पद्धति यानी टेलोलॉजिकल मेथड, रूसो की वास्तविक इच्छा, यथार्थ इच्छा व सामान्य इच्छा तथा इमैनुअल कांत के बुद्धिवाद व तर्कवाद का प्रभाव है। हेगल भी अरस्तु व रूसो की तरह स्त्री पुरुष समानता का पक्षधर नहीं है। तो हेगल बेसिकली क्या कहता है? बेसिकली ये दास प्रथा का तो विरोधी है, दास प्रथा का तो ये विरोधी है, दास प्रथा ये विरोध करता है और कहता है कि जो दास हैं अभी तक क्या जो अरिस्टोटल है ये दास को केवल एक साधन मानता है साध्य को अचीव करने के लिए, लेकिन जो हेगल है चूंकि ये कांत से प्रभावित है, कांत क्या कहता है? कांत कहता है कि कोई भी व्यक्ति अपने आप में साधन नहीं है, अपने आप में साध्य है और किसी भी व्यक्ति को हक नहीं है कि किसी व्यक्ति को वो साधन की तरह यूज करे किसी एक साध्य तक पहुंचने के लिए। तो जो दास जो दास हैं या व्यक्ति, दास कोई ना कोई व्यक्ति होगा तो वो अपने आप में साध्य है, इसलिए चूंकि मनुष्य में तर्क है और दूसरी चीज मनुष्य में तर्क है तो दास प्रथा ये ये कहीं से कहीं तक जायज नहीं है। लेकिन ये स्त्री स्त्रियों की जो संदर्भ में जब ये बोलता है तो कहता है कि स्त्रियों के पास तर्क नहीं होता है, इसलिए हमेशा दास बने रहेंगे, ऐसा ये बोलता है। तो वह महिलाओं में विवेक का पक्ष, विवेक का अभाव मानता था। हेगल स्त्री को कम क्षमताओं वाली मानते थे। यौन अंतर प्राकृतिक और अपरिवर्तनीय है। यौन सेक्स बेसिकली ये अंतर प्राकृतिक और अपरिवर्तनीय है, इसे बदला नहीं जा सकता। स्त्रियों को शिक्षा दी जा सकती है लेकिन उनमें विज्ञान, दर्शन व कला की क्षमता नहीं होती। ये विषय आदर्श के लिए जरूरी है। रूसो के रूसो के समान हेगल के लिए भी स्त्री समुदाय के लिए अनुपयुक्त होती है। हेगल दास प्रथा का हेगल दास प्रथा का विरोधी था। तो हमने देख लिया है कि हाँ, ये दास प्रथा का विरोधी क्यों है, क्यों? क्योंकि जो व्यक्ति है उसमें तर्क पाया जाता है और चूंकि व्यक्ति में तर्क पाया जाता है इसलिए दास दास नहीं हो सकता है। लेकिन स्त्रियों में चूंकि तर्क नहीं पाया जाता इसलिए वो दास हमेशा के लिए बनी रहेंगी। और जो आदर्शवाद है बेसिकली ये राज्य को सर्वोच्च एवं महत्वपूर्ण मानता है, व्यक्ति को साधन व राज्य को साध्य मानता है। हेगल की जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं उनको देख लेते हैं। तो हेगल की जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं उसमें द जर्मन कॉन्स्टिट्यूशन है, ये 1802 में लिखी गई थी। द फिनोमिनोलॉजी ऑफ स्पिरिट ये 1807 में आती है, आत्मा का घटना क्रिया विज्ञान।
इस रचना में वे आत्मा व मन की गति को बताता है जो परम ज्ञान की ओर बढ़ती है। बाकी रचनाओं में वो इतिहास की गति व विकास बताते हैं जो स्वतंत्रता की ओर बढ़ती है। साइंस ऑफ लॉजिक ये 1812 में पुस्तक लिखी गई। The encyclopedia of philosophical science 1817 में, लेक्चर्स ऑन एस्थेटिक्स 1818 में, फिर element of philosophy of right 1821 में। इस पुस्तक में हेगल का राजनीतिक दर्शन यानी पॉलिटिकल जो चिंतन है, पॉलिटिकल थिंकिंग है, वो उभर कर सामने आती है। इसमें कानून, राजनीति, नैतिकता संबंधी विचार हैं तथा नागरिक समाज, सिविल सोसाइटी व राज्य स्टेट के बीच अंतर किया गया। अन्य दार्शनिकों की तरह हेगल भी राज्य को नैतिक सत्ता यानी एथिकल एंटिटी, एथिकल एंटिटी मानता है। इस रचना के प्रकाशन का उद्देश्य एक ऐसा जन उन्मुख शासक वर्ग व आदर्श सिविल सेवक निर्मित करने का था जो निष्पक्षता व ईमानदारी के प्रति समर्पित हो, स्मिथ ऐसा कहते हैं। और इसकी एक और पुस्तक थी फिलॉसफी ऑफ हिस्ट्री 1827 में आती है और फिलॉसफी ऑफ रिलीजन ये अठारह सौ, ये भी अठारह सौ सत्ताईस में बुक आती है।